स्वागत है स्टूडेंट्स। क्वेश्चन है कि the length of an elastic string is a metre when the tension is 4 newton and b metre when the tension is 5 newton. The length when the tension is 9 newton is. देखो इसको बनाते हैं। अ, जब length की बात हो रही है तो उसका कुछ ओरिजिनल length तो रहा होगा ना, ऐसा थोड़ी कि उसका ओरिजिनल length ए था फिर ओरिजिनल length बी हो गया, ऐसा नहीं। कुछ तो ओरिजिनल length रहा होगा वायर का। तो मान लो एल उसका ओरिजिनल length था, ठीक है। एक फॉर्मूला होता है, अ, जब किसी स्प्रिंग को स्ट्रेच करो तो स्प्रिंग फोर्स बराबर के एक्स। अब यहाँ माइनस मत ढूँढने लगना, बस हम अंडरस्टैंडिंग के लिए लिख रहे हैं, ठीक है। तो स्प्रिंग फोर्स इज के एक्स, के क्या है यहाँ पे, स्प्रिंग कांस्टेंट, और एक्स क्या है, इलोंगेशन। एक्स क्या है, इलोंगेशन। अब एक बात बताओ कि अगर हम एक फॉर्मूला और पूछे तुमसे कि y बराबर stress force by area upon strain change in length by length, तो यहाँ से अगर हम f इक्वल टू लिखते हैं तो क्या लिखेंगे, y A by L into delta L। क्या हम इन दोनों इक्वेशन को कंपेयर कर सकते हैं, इसको और इसको? हाँ कर सकते हैं। मतलब ये जो वायर है, स्ट्रिंग है, इसको एक स्प्रिंग की तरह से मान करके हम ऐसा सोच सकते हैं कि इसका जो स्प्रिंग कांस्टेंट या स्टिफनेस कांस्टेंट होगा वो होगा वाई ए बाई एल, और यहाँ पर हमारा इलोंगेशन की जगह डेल्टा एल था, तो ये स्टिफनेस कांस्टेंट हमने ले लिया, ठीक है। तो अगर हम तुमसे पूछे कि delta L equal to F by K लिख दे तो चलेगा क्या? तो तुम बोलेगे हाँ चलेगा, क्यों नहीं, क्योंकि डेल्टा एल एफ बाई इसका वैल्यू के ही तो होगा। अब ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चन में तुमको 4 न्यूटन का फोर्स दिया है, ठीक है, तो उसको रिलेट तो करना होगा ना एक्सटेंशन से, इसीलिए ऐसा करना मेरा मजबूरी है, नहीं तो हम थोड़ी सोच पाते कि ऐसा करना है। ये तुमको समझना पड़ेगा क्वेश्चन से, ठीक है। अब देखो जैसे ए मीटर length है, जब फोर्स कितना है 4, तो ओरिजिनल length जितना था उसमें कुछ length बढ़ गया, तो एल में फोर बाई के, के तो कांस्टेंट ही रहेगा, के को तो यहाँ वाई ए बाई एल वो तो एक कांस्टेंट है, तो ओरिजिनल length में डेल्टा एल बढ़ा तो इसका length ए हो गया।
वही अगर ओरिजिनल लेंथ में डेल्टा एल के जगह पे फाइव बाई के रखे तब मेरा लेंथ बी हो गया। ऐसा कह रहा क्वेश्चन में कि ए ए मीटर है जब tension चार है, मतलब कि ओरिजिनल लेंथ में इतना डेल्टा एल करो, फोर बाई के यहाँ डेल्टा एल का काम कर देगा तो ए लेंथ हो गया। वही ओरिजिनल लेंथ में पाँच न्यूटन बाई के करो, डेल्टा एल का काम करो तो ये बी हो गया। ऐसा क्वेश्चन में कह रहा था। अब बोल रहा है कि आप ये बताइए कि लेंथ कितना होगा जब लेंथ कितना होगा जब tension नाइन है, मतलब L plus nine by K का वैल्यू कितना होगा ये तुमको बताना है। समझ रहे हो, नाइन बाई के का वैल्यू कितना होगा ये तुमको बताना है। अच्छा तुम ये बताओ कि पच्चीस माइनस सोलह कितना होता है, तो तुम बोलोगे सर पच्चीस माइनस सोलह तो नौ होता है। तो एक काम करो कि इसको गुना कर दो तुम पाँच से और इसको गुना कर दो तुम चार से, तो इक्वेशन देखो क्या हो जाएगा। सेकेंड वाला हो जाएगा फाइव एल, ठीक है, फाइव एल प्लस पच्चीस बाई के, ठीक है, फाइव एल प्लस पच्चीस बाई के बराबर फाइव बी। इसको मान लो इक्वेशन नंबर थ्री, और उसको लिखोगे फोर एल प्लस सोलह बटा के बराबर फोर ए, इसको लिख दो इक्वेशन नंबर फोर। अब दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, तो देखो पाँच में से चार गया एक एल, पच्चीस में से सोलह गया नौ के, नौ बाई के, पाँच में five B minus four A. That means this is the final length when the force is nine newton. तो ओरिजिनल लेंथ एल था, नाइन न्यूटन का फोर्स मतलब डेल्टा एल हो गया नाइन बाई के, और इसका वैल्यू को हमने एल डैश लिखा और एल डैश आ गया तुम्हारा five B minus four A. अब तुम खुद सोचो कि सी वाला ऑप्शन मैच हो रहा है क्या यहाँ पे। तो इस तरह से तुम इस क्वेश्चन को बना सकते हो। अगर तुम इतना नहीं सोच पा रहे हो तो थोड़ा सा मेथड लेंदी हो जाएगा, वो भी हम बता देते हैं। तुमको पहले करना होगा एल को एलिमिनेट इक्वेशन वन टू से सब्ट्रैक्ट करके एल को हटाना पड़ेगा, उससे एक रिलेशन आएगा के का ए और बी के टर्म्स में, निकाल लिया, यहाँ रखना पड़ेगा उसको, ठीक है। फिर क्या करना पड़ेगा, फिर से तुमको यहाँ पर आ, इसको एलिमिनेट करना पड़ेगा के को, फिर वो घटाना पड़ेगा, फिर एल का वैल्यू यहाँ रखना पड़ेगा। तो उसके लिए फिर से तुमको पाँच और चार से गुना करना ही पड़ेगा, जो तुम linear equation in two variables पढ़े हो क्लास एट सेवन एट में मैथ्स में। तो मेथड जो हम बताएँ इसी को अपनाओ, इसमें डायरेक्ट एक बार में हो जाएगा। तो आई होप तुम ये क्वेश्चन समझ पाओगे। Thank you so much for watching.